Very good morning class four. ठंडी तो बेटा खूब बढ़ गई है, खूब रजाई में तुम लोग एंजॉय कर रहे होगे क्योंकि स्कूल तो आना नहीं है, नहीं तो सुबह साढ़े सात बजे आप लोग को तैयार होके स्कूल आ जाना था। बहरहाल आप लोगों को आज मैं exercise seven G question number one का सारा पार्ट बताऊंगा, और सारा बताऊंगा भी नहीं, दो तीन बताऊंगा, बाकी सब आपको खुद से ही करना है। प्रोसीजर मैं समझा दूंगा कि आपको करना कैसे है। तो देखते हैं बेटा, देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है three minus one by eight, three minus one by eight. अब देखो थ्री का डिनोमिनेटर नहीं दिया है, नहीं दिया है तो इसका डिनोमिनेटर क्या होगा, वन होगा। थ्री बाई वन कर लेंगे, माइनस वन बाई एट। अब देखते हैं वन और एट का एलसीएम निकालोगे बेटा तो क्या आएगा, एट आएगा। एलसीएम निकाल लिया, एट आया। नेक्स्ट प्रोसीजर, जैसा पिछला रूल आपको बताया गया है कि इस डिनोमिनेटर से इस डिनोमिनेटर में क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, जो वैल्यू आएगी उसको इस न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करेंगे। वन एट जा एट, तो एट का मल्टीप्लाई किससे कर दिए, थ्री से। इस एट का नहीं कि याद रहे, वन से एट में डिवाइड किए हैं तो एट आया और एट का मल्टीप्लाई इस न्यूमरेटर से किए, एट इंटू थ्री। एट से डिवाइड एट में करेंगे तो एट वन जा एट आया वन, उस वन का मल्टीप्लाई किससे किए, इस वन से किए, one into one. Eight three जा क्या होगा, ट्वेंटी फोर, माइनस अपनी जगह उतारेंगे, वन वन जा वन, ट्वेंटी फोर से वन माइनस करोगे बेटा तो क्या आएगा, ट्वेंटी थ्री आएगा। ट्वेंटी थ्री बाई एट, यही क्या होगा आपका आंसर हो जाएगा। देखिए पार्ट नंबर सिक्स अब मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ है five minus two whole one by twelve. Five के डिनोमिनेटर की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन, क्योंकि यदि कोई नंबर है उसका डिनोमिनेटर नहीं दिया है तो उस नंबर का डिनोमिनेटर क्या होता है, वन होता है बाय डिफ़ॉल्ट। ये आपको मालूम होना चाहिए, नहीं मालूम है तो जान जाइए कि यहाँ डिनोमिनेटर क्या है, वन है। इसे फाइव बाई वन राइट कर लेंगे, माइनस ये two whole one by twelve है, मिक्स फ्रैक्शन में है, इसको आप पहले किस में चेंज करेंगे, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में चेंज करेंगे। चेंज कैसे होगा, पहले भी मैंने आपको इसका रूल बताया है, फिर भी देखिए इस डिनोमिनेटर का इस होल नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेल्व टू जा क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फोर, और ये जो न्यूमरेटर की वैल्यू है उसे ऐड करते हैं, ट्वेंटी फोर में वन ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव। ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर और वन ऐड किया ट्वेंटी फाइव बाई ट्वेल्व।
बेटा अब इस दोनों डिनोमिनेटर का वन और ट्वेल्व का क्या निकालेंगे? एलसीएम। तो क्या आ जाएगा एलसीएम? ट्वेल्व आ जाएगा। ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व। अब देखते हैं, नियम वही है, इस डिनोमिनेटर से इस डिनोमिनेटर में डिवाइड करेंगे। वन से जब आप ट्वेल्व में डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा बेटा? ट्वेल्व आएगा, क्योंकि वन ट्वेल्व जा ट्वेल्व। अब आप क्या करेंगे, इस ट्वेल्व का किससे मल्टीप्लाई करेंगे जो आपकी वैल्यू आई है? इस न्यूमरेटर से, फाइव इंटू ट्वेल्व। यहाँ भी इस ट्वेल्व से इस ट्वेल्व में डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा? वन, और उस वन का मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी फाइव से। ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव और ट्वेल्व फाइव जा क्या होता है? सिक्सटी। सिक्सटी से आप ट्वेंटी फाइव माइनस करोगे तो वैल्यू क्या आ जाएगी? थर्टी फाइव। देखिए कैसे, ये आपकी सिक्सटी माइनस ट्वेंटी फाइव। अब ये इसे बोरो दे देगा, यहाँ हो जाएगा बेटा फाइव और यहाँ क्या हो जाएगा टेन। टेन से फाइव माइनस करोगे तो फाइव आएगा, फाइव से टू माइनस करोगे थ्री। तो देखें आप, आपको मैंने माइनस करके दिखा दिया कि सिक्सटी से ट्वेंटी फाइव माइनस किए हो तो क्या आया? थर्टी फाइव आ गया। चलो बेटा नाइन नंबर पार्ट अब आपको बताने चल रहा हूँ। Seven minus two by eleven. Seven के नीचे डिनोमिनेटर की वैल्यू कुछ नहीं है तो उसे क्या मान लेंगे? वन। टू बाई इलेवन दिया हुआ है, इलेवन और वन का आप जब एलसीएम निकालोगे बेटा तो क्या आ जाएगा? इलेवन, क्योंकि दोनों का मल्टीप्लाई करोगे क्या आ जाएगा? इलेवन। वन से डिवाइड करोगे इलेवन में क्या आएगा? इलेवन। उस इलेवन का मल्टीप्लाई सेवन से करेंगे, इलेवन इंटू सेवन। इलेवन से इलेवन में डिवाइड करोगे बेटा क्या आ जाएगा? वन। वन का मल्टीप्लाई टू से, टू वन जा टू, इलेवन सेवन जा सेवेंटी सेवन, माइनस अपनी जगह। सेवेंटी सेवन से जब बेटा आप टू माइनस करोगे तो क्या आएगा? सेवेंटी फाइव। डिनोमिनेटर की वैल्यू इलेवन है ही है, तो आपका आंसर आ जाएगा सेवेंटी फाइव बाई इलेवन। तो बेटा एक्सरसाइज सेवन जी का पार्ट वन का सारा पार्ट आप सी डब्ल्यू कॉपी में करेंगे। आगे मैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करना बताऊंगा। Thank you बेटा।